हेलो गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज मैं क्लास नाइन्थ में फ़र्स्ट लेसन में आगे करा रही हूँ गृह विज्ञान के तत्व। गृह विज्ञान के तत्व उन सभी कारकों, विषयों, क्रियाओं से हैं जो गृह विज्ञान की रचना करते हैं। आज संसार में ज्ञान विज्ञान का विकास तेज़ी से हो रहा है। शिक्षा के प्रसार के कारण परंपरागत रूढ़ी, रूढ़ियाँ, अंधविश्वास समाप्त हो रहे हैं। समाज का परिवर्तन के कारण परिवार का स्वरूप भी बदलता जा रहा है। और अब ये देखेंगे तत्व, हमारे तत्व कौन कौन से हैं? मानव का सर्वांगीण विकास, नियोजन, नियंत्रण और मूल्यांकन। मानव का स्वर्ग, स्वर्गीण विकास, इसमें है परिवार और सामाजिक संबंध। मनुष्य जो एक सामाजिक प्राणी है, जो समाज में रहता है, परिवार का समाज में स्थान और समाज में उसके संबंध के बारे में गृहिणी को पूर्ण ज्ञान होना चाहिए। विवाह में बाल कल्याण और मातृ कला भी ज्ञान का ज्ञान गृहिणी को होना चाहिए। फिर गृह प्रबंध है, गृह अर्थव्यवस्था, आधुनिक उपकरणों का उपयोग, अन्य ज्ञान कार्यों का ज्ञान। उसके बाद है नियोजन। परिवार के कार्यों को करने से पहले उसकी योजना बनाने का कार्य अत्यंत सरल हो जाता हो जाते हैं। कार्यों, गृह के कार्यों को सुचारू रूप से चलाने की आवश्यकता के कारण गृहिणी विज्ञान में नियोजन का महत्वपूर्ण स्थान है। फिर है नियंत्रण। गृह विज्ञान गृह की प्रत्येक वस्तुओं को नियंत्रण रखने में ज्ञान उपलब्ध कराता है। मूल्यांकन। गृह विज्ञान परिवार के प्रत्येक सदस्यों की आवश्यकताओं का मूल्यांकन सिखाता है। एक सफल गृहिणी को मूल्यांकन का पूर्ण ज्ञान होना अति आवश्यक है, जिसे पता लगता है कि परिवार में किस सदस्य का भोजन, वस्त्र और अन्य वस्तुओं की आवश्यकता महत्वपूर्ण है। उसके बाद है गृह विज्ञान के क्षेत्र। इसके क्षेत्र क्या है? अध्ययन का क्षेत्र। सबसे पहला है अध्ययन का क्षेत्र। गृह विज्ञान अध्ययन के क्षेत्र अत्यधिक विस्तृत है। इसके अंतर्गत परिवार के प्रत्येक सदस्य का मानसिक, संवेगात्मक और शारीरिक, आध्यात्मिक अभिरुचि और विकास हेतु विज्ञान और कलात्मक सामंजस्य स्थापित किया जाता है। गृह विज्ञान का अध्ययन काफ़ी विस्तृत है। शरीर की रचना और स्वास्थ्य का विज्ञान, आहार और पोषण का विज्ञान, प्राथमिक चिकित्सा एवं परिचर्या, समाज तथा बाल कल्याण, मातृ कला और शिशु पालन।
वस्त्र विज्ञान, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, वनस्पति विज्ञान, जीव जंतु विज्ञान, अर्थशास्त्र और गणित, मनोविज्ञान, दर्शन और नीतिशास्त्र, नागरिक शास्त्र, शिल्प कलाएँ, बागवानी, ये सब इसके क्षेत्र हैं। गृह विज्ञान के लाभ, इसके क्या लाभ हैं? गृह विज्ञान गृह प्रबंध के क्षेत्र में परिवार के गृह प्रबंध के लिए नियोजन, नियंत्रण तथा मूल्यांकन की कुशल उत्पन्न हो, कुशलता उत्पन्न होती है। समय का पूरा पूरा उपयोग करने की आदत विकसित करना, जो ये हमारे गृह विज्ञान के लाभ हैं। आहार और पोषण के क्षेत्र में, स्वास्थ्य एवं परिचर्या के क्षेत्र में, कढ़ाई के क्षेत्र में, मातृकला के क्षेत्र में गृह विज्ञान का मूल्यांकन। वैज्ञानिक रिचर्ड के शब्दों में गृह विज्ञान का मूल्यांकन वस्तुओं के दब, दबाव से घर स्वतंत्र और आदर्शों के अधीन किया जाता है। आधुनिक विज्ञान संसाधनों का घर जीवन को विकसित करने के लिए उपयोग करना है। भौतिक परिवेश का सादापन और आत्मा को घर समाज से अधिक महत्वपूर्ण स्थायी हितों के लिए स्वतंत्र कर दें और आज के लिए आदर्श विज्ञान की भूतकालीन परंपराओं को प्रतिबंध न करे। अब इसमें जो हमें याद रखनी है वे कौन सी चीज़ है? गृह विज्ञान दो शब्दों से मिलकर बना है। गृह का अर्थ निवास स्थान और विज्ञान का अर्थ है क्रमबद्ध ज्ञान। इस प्रकार गृह को संबंधित विभिन्न पहलुओं और क्रमबद्ध को ही गृह विज्ञान कहते हैं। गृह या घर ऐसा स्थान है जिससे परिवार के सभी सदस्य एक दूसरे का सहयोग करते हुए सुखमय जीवन व्यतीत करते हैं। इससे सदस्यों की संवेगात्मक, संस्कृति, आध्यात्मिक एवं सामाजिक आवश्यकताओं की पूर्ति होती है। आरंभ में गृह विज्ञान का को गृह अर्थशास्त्र के नाम से जाना जाता था। घर परिवार के बहुपक्षीय विकास, नियोजन, नियंत्रण और मूल्यांकन गृह विज्ञान के तत्व हैं। गृहिणियों के सुमधुर व्यवहार से परिवार का वातावरण स्नेहिल और आनंदमय बनाया जाता है। गृह विज्ञान के अध्ययन से अनेक सैद्धांतिक और व्यवहारिक उद्देश्य हैं। गृह विज्ञान की विशिष्ट आकृति है। यह कला और विज्ञान दोनों से परिपूर्ण है। ये हमारा आज लेसन समाप्त हुआ है। इसके बाद मैं आपको क्वेश्चन आंसर भेजूँगी जो आप अपने फेयर कॉपी में करेंगे। Thank you.